एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज मैं फिर SSA और GOB मद का वेतन अपडेट लेकर हाजिर हूं आप सबों के बीच। वेतन अपडेट जानने से पहले अभी तक मेरे Niyojit teacher news 2.0 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन अवश्य दबा दें ताकि इस तरह का अपडेट जब भी लेके आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। आइए देखते हैं सबसे पहले बांका जिला से SSA मद से प्राप्त सूचना अनुसार अप्रैल का भुगतान पूर्व में ही हो चुका है। वहीं मई माह के भुगतान के लिए कल से परसों तक हो जाएगा। वहीं GOB मद में कल से परसों तक इसका भी भुगतान हो जाएगा। इसकी जानकारी जिला मीडिया प्रभारी प्रमोद जी के द्वारा प्राप्त हुई है। चलिए अब चलते हैं सीतामढ़ी जिला। SSA मई का चेक शुक्रवार को ही कटा है, पिछले शुक्रवार को कटा है, तो एक से दो दिन में विपत्र भुगतान के लिए बैंक चला जाएगा। उसके बाद भुगतान की प्रक्रिया चालू होगी। यानी शुक्रवार से संभावना है कि भुगतान चालू हो जाएगा अगर सब चीज़ ठीक ठाक रहा तो, नहीं तो अगले सप्ताह में निश्चित रूप से भुगतान हो जाएगा मई 2021 का भुगतान SSA से। वहीं GOB मद का मई माह का भुगतान पूर्व में ही हो चुका है। अब नालंदा जिला से प्राप्त सूचना अनुसार SSA मद से अप्रैल माह का भुगतान हो चुका है और मई माह का का भुगतान तीन से चार दिन में हो जाएगा। वहीं हड़ताल अवधि और नव प्रशिक्षित शिक्षकों के अंतर राशि का भुगतान संभव नहीं है क्योंकि जिला में राशि प्राप्त नहीं है। उम्मीद है कि जून माह में ही हड़ताल अवधि का भुगतान हेतु पैसा रिलीज हो जाएगा। जैसे ही जिला को राशि प्राप्त हो जाएगा भुगतान की प्रक्रिया चालू हो जाएगी। वहीं GOB मद में मई माह का भुगतान हो चुका है और जून माह के वेतन भुगतान के लिए राशि पहले से जिला में प्राप्त है तो जून माह के भी भुगतान ससमय हो जाने की जानकारी प्राप्त हुई है। ये जानकारी जिला मीडिया प्रभारी सूर्यकांत जी के द्वारा प्राप्त हुई है। आइए आगे चलते हैं। मधेपुरा जिला SSA मद से प्राप्त सूचना अनुसार अप्रैल माह का भुगतान हो गया है और मई माह के भुगतान के लिए एक से दो दिन में विपत्र बैंक चला जाएगा। उम्मीद उम्मीद है कि इसी सप्ताह में मई 2021 का SSA से भुगतान हो जाएगा। वहीं GOB मद में अप्रैल का भुगतान हो चुका है और मई माह के भुगतान के लिए विपत्र एक से दो दिन में चला जाएगा। इसका भी भुगतान इसी सप्ताह में होने की संभावना है। वहीं अंतर्राशि भुगतान में सूचना प्राप्त हुआ है कि कुछ प्रखंड का विपत्र जिला में जमा है और कुछ का नहीं जमा है, जिसके कारण भुगतान लंबित है। तो जिला के सभी नेतृत्वकर्ता एवं प्रखंड के सभी नेतृत्वकर्ता से अनुरोध है कि जिस प्रखंड का विपत्र अभी तक जिला में नहीं गया है, वहाँ के विपत्र जिला में भेजवाने का प्रयास करें कि भुगतान की प्रक्रिया चालू हो जाए। संभावना है कि एरियर का भुगतान हो जाएगा, राशि पहले से जिला में प्राप्त है। शेष जिला से भी जानकारी प्राप्त कर आप सबों को देने का प्रयास करूंगा। तब तक मेरे चैनल पर आप बने रहें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वहीं दरभंगा जिला से भी मैंने प्रयास किया अपडेट लेने का, लेकिन वहां के मीडिया प्रभारी कॉल रिसीव नहीं किए, जिसके कारण आप सभी को अपडेट वहां से नहीं दे सकता हूं। वहीं जहानाबाद के भी साथियों के द्वारा मेरे चैनल पर कमेंट आया है अपडेट के लिए, तो वहां के जिला नेतृत्वकर्ता सुधीर जी से भी मैंने बात करने का प्रयास किया, लेकिन उनके द्वारा कॉल रिसीव नहीं किया गया, जिसके वजह से आप सभी को मैं सूचना वहां का नहीं दे सका। प्रयास करूंगा कि जल्द ही आप सबों को जिस जिला का सूचना नहीं दिया हूं वहां का देने का प्रयास रहेगा। तब तक के लिए आप सबों का धन्यवाद।